हेलो फ्रेंड्स मेरे स्पामिस्ट्री एंस्टॉलजी वीडियो चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम अनैल्सिस करेंगे सेंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं तो as usual शुरू करूँगा फिंगर्स के अनैल्सिस से उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सैटिंग को और माउंट्स को और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइन्स को इस तरह से पुरे हैंड का जो अनैल्सिसम कंप्लीट करेंगे तो चलिए मैं शुरू करने जाए रहा हूं सासा ड्रॉ करता जाओंगा आपके लिए तांकि आपको समझने में कोई दिक्कत न हो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के उपर नज़र आ रहा है यह मेरा वर्टसैप नंबर है अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर वर्टसैप मैसेज कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी हथेली थोड़ी लंबाई में नज़र आ रही है लेकिन एक इस तरह की स्क्वारी शेप यहाँ पर इनकी हथेली की बनती हुई जो इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को और अगर इनकी फिंगर्स को देखा जाए तो फिंगर्स काफी अच्छी थिकनेस में है लेकिन मीडियम साइज नहीं बहुत ज़्यादा लंबाई नहीं है यहाँ पर फिंगर्स की और पर्टिकलर फिंगर्स को अगर देखा जाए तो इनकी जो सूर्य फिंगर्स को अगर देखा जाए तो ऐसे व्यक्ति थोड़े adventurous nature के होते हैं और साथी साथ risk taker type की personality ऐसे व्यक्ति की रहती है Life में कोई भी काम करने में थोड़ी जल्दभाजी दिखा सकते हैं ऐसे व्यक्ति लेकिन साथ खासतोर पर एक चीज इनके अंदर रहती है कि creativity इनके काफी अच्छी रहती है और even social circle भी ऐसे व्यक्ति का काफी अच्छा रहता है जिनकी जो सूरे finger अच्छी लंबाई में हो और अगर इनकी groove finger को देखा जाए तो यह है थोड़ी सी tilted है कुछ इस तरह से इस finger का झुकाव शनी finger की तरफ हो रहा है जिसकी वज़े से व्यक्ति काफी ज़्यदा spiritual होता है और थोड़ी वेराग्या की भावना ऐसे व्यक्ति के भीतर रह सकती है overall ब्रस्पति finger ज्यादा short नहीं है जिस वज़े से अच्छी leadership qualities भी इनके भीतर रहने वाली है और अगर देखा जाए इनकी शनी finger को बिलकुल straight शनी finger काफी अच्छी नज़र आ रही है यहाँ पर एक straight शनी finger का होना indicate करता है कि ऐसे व्यक्ति काफी मेहनती nature के होते है और अपनी इसी nature की वज़े से life में काफी rise भी कर जाते है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके mercury finger को अब देख सकते हैं कि जो mercury finger है यहाँ पर सूरिया finger के first falance से थोड़ा नीचे रह रही है लेकिन बिलकु straight finger है बेशक बहुत ज़्यादा लंबाई में नहीं है लेकिन यहाँ पर यह बिलकु straight finger होना अच्छे communication skills व्यक्ति को देता है एक average level के communication skills रहेंगे और अच्छी calculate करने की capability भी इनके भीतर रहने वाली है fingers के ओपर काफी सारी बारी इस तरह की खड़ी रिखाएं आपको नज़र आ रही होंगी लगबग सभी falanges की ओपर ऐसी रिखाएं हैं जो indicate करती है कि ऐसे व्यक्ति की जो nature रहती है काफी friendly और काफी ज़दा sober type की nature ऐसे व्यक्ति की रहती है काफी million सार लोग होते हैं यह और एक चीज़ और देखने वाली है fingers में यहाँ पर यह fingers बिलकु सटी होई है यह fingers के बीच में जो gaps हैं बिलकुल भी यहाँ पर नजर नहीं आ रहे हैं इस तरह से base falanges से अगर fingers बिलकु सटी होई हो तो ऐसे व्यक्ति भागशाली होते हैं और ऐसे व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर life में काफी सारा पैसा अपने पास accumulate कर सकते हैं और थोड़े से क कम खर्चीले भी इने कहा जा सकता है चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी mounts को उसके बाद सभी recount को भी यहाँ पर देखेंगे तो अगर मैं यहाँ पर एक line draw करता हूँ तो कुछ इस तरह की जो line है वो बनकर सामने आ रही है इसमें आप देख सकते हैं इनक जो mercury mount है वो हलका सा low set है जबकि इनका guru mount सूर्य और शनी mount यहाँ पर काफी अच्छी space में नज़र आ रहे हैं mercury mount बेशक थोड़ा सा low set है जिसकी वज़े से थोड़ी shy nature हैनी के संभावना है लेकिन इस area के उपर अगर आप देखें तो आपको नज़र आएगा कुछ इस तरह है कि खड़ी रिखाओं का होना यहाँ रिखाओं जितनी ज़्यादा होती है उतनी ज़्यादा benefit माने जाती है इस तरह की रिखाओं होने से व्यक्ति के भीतर healing qualities रहती है यानि दूसरों की problems को समझना और दूसरों की problems को solve करना इनकी nature रह सकती है और मैंने बहुत से ऐसे लो हो सकते हैं तो अगर ऐसा व्यक्ति किसी भी ऐसे profession में ना भी हो तो भी ऐसे व्यक्ति के भीतर दूसरों की help करने की प्रवीती काफी ज़्यादा रहती है एक तरह से social worker जैसी nature ऐसे व्यक्ति की हो सकती है और यह रिखाएं mercury mount को और भी मजबूत करती है business equipment को strong करती है और calculation करन नजर आ रही होगी कुछ इस तरह कि एक अच्छी mercury line जो यहाँ पर दिखाई पड़ रही है यह indicate करती है कि ऐसे व्यक्ति की business करने के किशमता काफी अच्छी रहेगी और दूसरी चीज यही mercury line एक बहुत अच्छा money triangle यहाँ पर create कर रही है यहाँ जो already में line draw कर चुका हूँ यह mercury रेखा है और यह जो दूसरी line में draw कर रहा हूँ इसको भागया रेखा कहा जाता है और यह जो तीसरी line है इसको कहा जाता है mind line अगर आप देखे तो आपको एक पूरा complete triangle नजर आएगा यहाँ पर कुछ इस तरह का complete triangle बनता हुआ इस तरह का triangle होना बहुत ही भागया शा ले माना जाता है जिनके भी हाथ पर ऐसा complete triangle बनता है ऐसे व्यक्ति अपनी life में खूब धन दौलत जमा कर लेते हैं आगे बात करते हैं इनके surya mount की तो यहाँ पर आप देख सकते है surya mount दबता हुआ नजर आ रहा है अंदर की तरफ किसी भी mount का अंदर की तरफ दबना उसको weak कर देता है तो यहाँ पर यह weakness रहेगी बहुत ज़्यादा name and fame की यहाँ पर हम अमीर नहीं लगा सकते लेकिन surya rikha मौजूद है जो एक अच्छा circle तो इन्हें जरूर देगी अब यहाँ से देख सकते हैं कुछ इस तरह की रिखाएं जो surya mount की तरफ बढ़ रही है लिकन नहीं है कि लंबी रेखा के रूपे नजर नहीं आ रही है लंबी रेखा अगर यहाँ पर कुछ इस तरह से एक लंबी लाइन मौजूद होती तो वो बहुत ज़्यादा अच्छे result देती लाह यहाँ पर रिखाएं मौजूद हैं जिसकी वज़ए से अच्छा social circle इने और सूर्य मौट के ओपर तो तीन से चार ऐसी चुड़ चुड़ी खड़ी रिखाएं आपको नजर आ रही होंगी इस तरह की रिखाएं व्यक्ति को multi-tasking बनाती हैं ऐसे व्यक्ति के भीतर एक से ज्यादा तरह के talent रहते हैं और शायद इसी वज़ए से ऐसे व्यक्ति को career क चुनाव करने में भी काफी दिक्तों का सामना करना पड़ता है आगे बढ़ते हैं शनी मांट की तरफ अब देख सकते हैं यह है जो area है शनी का area यहाँ पर flat नजर आ रहा है लेकिन एक बहुत अच्छी भाग्या रेखा जिसको में शनी रेखा भी कहते हैं वो इनके हाथ मे नजर आ रही है इस तरह की एक लंबी भाग्या रेखा का होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति को धंसे जबंदी ज़्यादा दिकते हैं लाइफ में नहीं होंगी इंकम इनकी अच्छी रहती है जिनकी अच्छी हाथ में अच्छी सनी रेखा होती है ऐसे व्यक्ति comfortable life को enjoy करते हैं life में हर तरह की सुक्सुई धाएं व्यक्ति को मिल जाते हैं और अगर इसी के साथ साथ शुकर माउंट यह है जो area है अब देख सकते हैं यह हैं इनके अंगोठे के साथ वाला area बिलकुल उभरा हुआ है स्मूथ है हलकी सी लालीमा लिये हुए है पिंकिश कलर है त साथ में भागया रेका अच्छी है तो ऐसे व्यक्ति थोड़े से खर्चीले भी हो सकते हैं comfortable life पसंद करते हैं luxury चीजों का इन्हें शौंक रहता है ब्रेंड़ चीजें इन्हें काफी अच्छी लगती है और यह दोनों चिन व्यक्ति को एक comfortable और luxury life जरूर देते हैं साथ ही स यह एरिया थोड़ा सा भी दबता है तो व्यक्ति को hard work भी करना पड़ता है मेहनत भी करनी पड़ती है तभी सभी चीजें possible होती है आगे आप देख सकते हैं इनके गुरू माउंट को गुरू माउंट का एरिया यहां पर काफी उबरा हुआ है जिस वजह से एक धार्मिक ट आता है ऐसे व्यक्ति sympathetic nature के होते हैं दोसरों की help करने वाले होते हैं और यह गुद्धाजाई व्यक्ति को six sense भी देता है ऐसे व्यक्ति के अंदर पूरवा भास करने की capacity रहती है आने वाली घटनाओं को पहले से ही भाप लेना ऐसे व्यक्ति की खूबी रहती है आगे आप चिन बहुत ही भागयशाली माना जाता है अगर ऐसा व्यक्ति सही रास्ते पर चलता हुआ काम करे तो life में कभी भी अगुनती नहीं होती ऐसा व्यक्ति लगातर progress की तरफ अगरसर रहता है overall heart line थोड़ा सा emotional इने बना रही है कुछ हलकी रिखाएं यहां पर इस तरह की नीच मांड लाइन को अगर देखें तो एक लंबी मांड लाइन लेकिन जुकी होई नीचे की तरफ इस तरह की मांड लाइन का होना व्यक्ति को over imaginative बनाता है ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा कलपनाई करने वाले होते हैं और ऐसे व्यक्ति जिनकी लंबी मांड की रेखा हो सकते हैं बेशक प्रफेशन के तरह पर ऐसे ना हो लेकिन इनकी अंदर ऐसी खूबियां हो सकते हैं और अगर ऐसे कोई खूबी नहीं है तो ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा कलपनाशीर हो जाएंगे और इनी कलपनाओं की वज़ए से तनाव या स्ट्रेस जैसी प्रॉब यहां पर काफी अच्छी लंबाई में आपको दिखाना चाहूंगा लाइफ लाइफ लाइन की जो लैंथ है यहां पर लगबग यहां पर हतेली के बिलकुल अंत तक पहुंचती हुई 80 प्लस की एज को इंडिकेट करती है ऐसी लंबी लाइन इस तरह की लाइन का होना काफ सब्सक्राइब लाइन की लाइफ जो है काफी अच्छी और काफी स्टेबल रहने वाली है शुक्रमाउंट के बारे में और बता चुका हूं चंदर माउंट को अगर देखा जाए चंदर माउंट के उपर बहुत जादा नेक्टिव रिखाएं नहीं है कुछ इस तरह की रिखाएं और इनकी इस लाइन का यहां से निकलना वदेश यात्राएं ने दे सकता है लेकिन प्रमनेंट सैट्लमेंट नहीं रहेगी और सब्सक्राइब के जवालों के जवाब एक ही वीडियो के तुरू दे पाऊं लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन या सवार रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पैंडिंग है तो मुझे वर्ट सैपे मेसेज करें मेरा वीडियो वाच करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद